नमस्कार दोस्तों, मैं हूं भरत और आप देख रहे हैं YouTube Rad Tech Bharat। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं pneumoencephalography procedure के बारे में। पिछले video में हमने बात की थी वेंट्रिकुलोग्राफी के बारे में, जो कि सीएनएस से रिलेटेड जो procedure थे, सीएनएस से रिलेटेड जो हमारे procedure थे हमने पिछले video में बात की थी, जिसके अंदर वेंट्रिकुलोग्राफी था, एयर वेंट्रिकुलोग्राफी था। ओके, तो और आज के उस पिछले video में हमने इन दोनों को डिस्कस कर लिया। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं pneumoencephalography के बारे में। ओके, तो पिछले video अगर नहीं देखा है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। ओके, चलिए हम आज बात करते हैं pneumoencephalography procedure के बारे में। ओके, तो pneumoencephalography procedure अगर इसके नेम व्यू के अकॉर्डिंग हम देखें तो देखिए इसको अगर डिवाइड करते हैं कि न्यूमो वर्ड हो गया, एन हो गया और सिफेलो एंड ग्राफी, ये चार वर्ड के अंदर इसको हम डिवाइड कर सकते हैं। ओके, न्यूमो वर्ड हमने न्यूमो वर्ड हम लेते हैं एयर के लिए यूज लिया जाता है। अगर मेडिकल टर्म में अगर इसको कहें तो न्यूमो वर्ड एयर के लिए यूज लिया जाता है। एन वाला जो वर्ड आ गया, एन वर्ड हमेशा यूज लिया जाता है किसी भी प्रकार की जो चारों ओर जिसके सराउंडेड वाला पार्ट होता है। जैसे कोई भी हमारा स्ट्रक्चर ले लिया, उस स्ट्रक्चर के सराउंडेड में जो भी स्ट्रक्चर्स है उनको हम क्या कहते हैं, इनक्लोज। जैसे तो उस प्रकार से हमने एन वर्ड है तो एन वर्ड हो गया इनक्लोज या सराउंडिंग वर्ड अपन कह दिया। फिर सिफेलस जो वर्ड आता है, सिफेलो वर्ड आता है सेरिब्रल के लिए। ओके, सेरिब्रल के लिए, सेरिब्रल जनरली हम जिसको हम मस्तिष्क वाला पार्ट कहते हैं, तो ये उसके लिए वर्ड यूज लिया जाता है। और ग्राफी जो है रेडियोग्राफी करना। ओके, तो इस procedure को हम कहते हैं pneumoencephalography procedure. नाम से हमें पता चल गया एयर क्या है, एक कॉन्ट्रास्ट मीडिया है, नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया एयर के, एयर हो गया हमारा नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया। ओके, और अगर इसको हम बात करें pneumoencephalography procedure, इसको शॉर्ट टर्म में PEG study भी कहते हैं। Okay, PEG study, pneumoencephalography, pneumoencephalography PEG study हो गया। कॉन्ट्रास्ट मीडिया के रूप में अपन यहाँ पे नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया यूज ले रहे हैं, इसलिए अपन इसको air study भी कहते हैं। तो ये उसके कुछ थे जनरल फीचर्स। हमने नेम व्यू के अकॉर्डिंग देख लिया कि इस procedure का जनरल जनरल क्या होने वाला है, यानी कि हमें पता चल गया कि इसके अंदर कॉन्ट्रास्ट मीडिया जो है नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया यूज लेंगे, एयर यूज लेंगे, किसी पार्ट सिफेलस पार्ट यानी ब्रेन से और सीएनएस से रिलेटेड जो ये procedure है उसकी हमें रेडियोग्राफी करनी है। चलिए हम बढ़ते हैं आगे procedure की तरफ। देखिए क्या है कि जनरली अगर इसके फीचर्स देखें और जनरल इसकी टेक्निक्स देखें तो air study अपन ने क्या ही दिया है, ये एक ओल्ड इन्वेसिव टेक्निक है। यानी इन्वेसिव टेक्निक अपन किसको कह सकते हैं कि जिसके अंदर नीडल, सिरिंज वगैरह जो यूज ली जाती है जिन केसेज के अंदर, उन्हें हम इन्वेसिव टेक्निक कहते हैं, यानी कि उसके अंदर हम उसे इन्वेसिव procedure कहते हैं। ओके, तो इन्वेसिव टेक्निक्स हैं जिसके अंदर अपन क्या करेंगे, सीएसएफ जो अपना सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड है उसको ड्रेनेज करवाना है। अब उसको ड्रेनेज करवाएंगे किसके थ्रू, लंबर पंक्चर के थ्रू। ओके, यानी कि लंबर पंक्चर से जो सीएनएस है कहाँ पे, जो सीएसएफ कहाँ बह रहा है अपने जो ब्रेन के थ्रू, यानी कि जो उसके चारों तरफ यानी उसके अराउंड जो अपना सीएसएफ है उस सीएसएफ को हम अपन कहाँ से ड्रेनेज करवाएंगे, लंबर पंक्चर के थ्रू। ओके, तो ये इसके जनरल फीचर्स हैं, यानी कि इस स्टडी में हमें करना क्या है। ओके, लंबर पंक्चर के थ्रू अपन किस तरीके से करवाएंगे, तो ये हमारा अगर देखें तो ये लंबर स्पाइन है, उस लंबर स्पाइन में ये एल फोर दे दिया है, L three, L two and L one, और यहाँ नीचे की तरफ आ जाएगी अपनी एल फाइव। ओके, तो अभी हम जनरली इसमें क्या किया जाता है कि जो नीडल जो है स्पाइनल कॉर्ड के अंदर नीडल डालेंगे और इसमें से सीएसएफ का ड्रेनेज करवाएंगे। जैसे ही सीएसएफ का ड्रेनेज होगा इसमें क्या करेंगे, एयर को इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। ओके, प्रेशर वगैरह मेंटेनेंस मेंटेन रखना है, जिस प्रकार से अपन ने वेंट्रिकुलोग्राफी और एयर वेंट्रिकुलोग्राफी में हमने किया था। अगर मैं बात करूं pneumoencephalography किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, तो ये principle of the gases replacement is based on the principle of the gases replacement. Gases replacement अपन किस तरीके से कह सकते हैं कि जो भी अपना सीएसएफ जो अपना फ्लूइड है उस सीएसएफ फ्लूइड के अंदर अपन जैसे सीएसएफ जब अपन ड्रेनेज कर लेंगे एक बार, जैसे सीएसएफ ड्रेनेज होगा उसके अंदर हम कौन सा कॉन्ट्रास्ट मीडिया यूज ले रहे हैं, नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया जो कि एयर और गैसेज जो हैं उसको हम इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं। इसलिए जो भी सीएसएफ है उसको रिप्लेस कर दिया गया है किसके द्वारा, जो अपनी गैस है, तो इसलिए इसको गैसेज रिप्लेसमेंट कहते हैं। Okay, gases replacement of the cerebrospinal fluid within the ventricles and the arachnoid space, arachnoid and subarachnoid space. यानी कि जो सीएसएफ फ्लो हो रहा है किनके किनके, एक तो वेंट्रिकल्स में हो गया और एरेक्नॉइड स्पेस के चारों तरफ, तो उनको क्या करना है कि इसमें अपन रिप्लेस कर दिया गैसेज माध्यम से और फिर अपना ये procedure स्टार्ट होता है। मतलब procedure के ये मेन मेन जो छोटे छोटे स्टेप्स हैं जो इसके अंदर ध्यान रखने वाली बातें हैं। ओके, तो अगर प्रिंसिपल पूछे कि pneumoencephalography किस प्रिंसिपल पे, तो गैस रिप्लेसमेंट प्रिंसिपल पे वर्क करती है। ओके, अभी हम बात करते हैं कि pneumoencephalography procedure किस प्रकार से किया जाता है और किस तरीके से उसमें यूजफुल रहता है। तो pneumoencephalography the CSF was drainage by the lumbar puncture. सबसे फर्स्ट ही अपन ने देख लिया था ये बात कि लंबर पंक्चर करके सीएसएफ को ड्रेनेज किया जाएगा and the equal amount of the air air और the carbon dioxide is introduced. ये अपन ने अभी बात कर ली थी कि जो भी सीएसएफ अपन जैसे ही सीएसएफ उसमें से ड्रेनेज करवाएंगे और उसमें क्या करेंगे, एयर को हम उसके अंदर इंट्रोड्यूस करवाएंगे। तो ये अपना pneumoencephalography procedure होता है। अब ये चीज करने से होगा क्या, ओके, कि अभी अपन ने सीएसएफ को बाहर निकाल दिया है, ड्रेनेज करवा दिया, कार्बन डाइऑक्साइड को इंट्रोड्यूस करवा दिया है, इससे बेनिफिट क्या होगा? इससे बेनिफिट ये होगा it's give outline the brain structure to their shape and the anatomical location can be examine easily. यानी कि ये जिस प्रकार से अभी जो हम ये इस एक्सरे के अंदर हम देख रहे हैं, ये जनरल एक्सरे है जिसके अंदर हमें पूरी बोन्स हमें व्हाइट वगैरह नजर आ रही है, इसमें हम ब्रेन और वेंट्रिकल्स अच्छे से हम नहीं देख पा रहे हैं। ओके, जो अपना ब्रेन्स है और जो ये वेंट्रिकल्स वाले पार्ट हैं ये हम इसमें आसानी से नहीं देख पा रहे हैं। जब भी अपन कॉन्ट्रास्ट मीडिया, जो अपना नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया जैसे ही इसके अंदर इंट्रोड्यूस करेंगे तो उसमें क्या क्या होगा, ब्रेन की अच्छे से एक आउटलाइन बनेगी और उसका शेप हमें उसमें बताएगा। ओके, और एनाटॉमिकल लोकेशन जो होगी वेंट्रिकल्स की तो वो हमें इसमें पता चल जाएगी। देखिए किस प्रकार से हमें इसमें एनाटॉमिकल लोकेशन हमें पता चलेगी। ये जनरल एक्सरे है, ओके, जनरल एक्सरे में हम देख सकते हैं कि जनरल एक्सरे किस प्रकार से इससे डिफरेंट देख रहे हैं। जैसे इसके अंदर हम बात कर रहे हैं कि इसमें ब्रेन के सारे देखिए गायरिक और सल्सी वगैरह जो पार्ट्स हैं, वेंट्रिकल्स वाला पार्ट है, ये सारा बिल्कुल इजीली इसके अंदर आउटलाइन के तौर पे शो हो रहा है। और ये एक जनरल एक्सरे है जिसमें हम, तो ये हमने इसमें नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया इंट्रोड्यूस करवाए हैं और इस प्रकार की हमें फाइनल इमेज इसके अंदर प्राप्त होती है pneumoencephalography procedure में। ओके, अभी हम बात करते हैं procedure की, हमें डेफिनेशन पता चल गई है कि हम इस procedure में कर क्या रहे थे और किस प्रकार से ये procedure करना है। ओके, अब हम बात करते हैं इसमें कौन कौन से इक्विपमेंट यूज आने वाले हैं उनके बारे में। तो x ray machine with the cassette ये जनरली है ही है, हर procedure के अंदर ये यूजफुल है, सबसे मेन इक्विपमेंट। फिर आ गया लंबर पंक्चर के लिए नीडल्स। ओके, लंबर पंक्चर के लिए नीडल्स हमें किस लिए, प्रिंसिपल है गैसेज रिप्लेसमेंट वर्क काम वर्क कर रहा है और गैसेज रिप्लेसमेंट वर्क कर रहा है, और तो हमें सीएसएफ को हम कहाँ से इंट्रोड्यूस करें, जो भी अपनी कार्बन डाइऑक्साइड है कहाँ से इंट्रोड्यूस करेंगे और सीएसएफ जो ड्रेनेज करेंगे वो हम लंबर पंक्चर के द्वारा करेंगे। Contrast media and carbon dioxide हो गया, कॉन्ट्रास्ट मीडिया अपन नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया यूज ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड इसमें यूज आएगी। और एक आती है समरसॉल्ट चेयर। समरसॉल्ट चेयर क्या है कि एक स्पेशल चेयर है जो इस pneumoencephalography procedure में यूज ली जाती है। ये स्पेशल चेयर है जो कि क्या करती है, इसका एक फीचर्स है, इसमें पेशेंट को अपन थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट करवा सकते हैं। जिस प्रकार ये पेशेंट का फेस है इस ये और ये इस प्रकार की एक चेयर है, ये अपनी एक्सरे ट्यूब हो गई और इस इधर हमारा डिटेक्टर्स हो गए। तो इसमें पेशेंट को किधर भी अपन मूव करवा सकते हैं। तो ताकि ये मूव कराने से क्या होगा, patient entire body would rotate into the different position, so the air move easily in the ventricular system. तो एयर अच्छे से हमें वेंट्रिकुलर, ये देखिए इस प्रकार की एक हमें इमेज प्राप्त हुई, इसमें वेंट्रिकुलर सिस्टम अच्छे से हमें नजर आ जाएगा। ओके, तो इसलिए हमें ये समरसॉल्ट चेयर इसके अंदर यूज ली जाती है। ओके, नेक्स्ट इक्विपमेंट हम देखते हैं कि इसमें एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन हो गया, ओके, लोकल एनेस्थीसिया, सिरिंज हो गई, ग्लव्स आ गए और स्टेराइल टॉवल और गॉज पीस आ गए। ओके, तो ये, ये सारे इक्विपमेंट्स हमारे इसके अंदर यूजफुल रहने वाले हैं। ओके, अब हम बात करते हैं कि हमने उसकी पूरी डेफिनेशन देख ली और डेफिनेशन के बाद हमने इक्विपमेंट भी देख लिया, पर ये procedure किया क्यों जा रहा है। सबसे फर्स्ट तो अपन एक तो बात क्या ही रहते कि सीएसएफ की जो भी एबनॉर्मलिटीज है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड procedure है, तो उसकी भी एबनॉर्मलिटी हमें इसमें पता चल जाएगी। प्लस कुछ स्पेसिफिक Indications भी है, जैसे कि detection of the mass and tumour, mass and tumour in the brain. Brain के अंदर किसी भी प्रकार का मास या ट्यूमर है तो वो हमें इसमें से इसमें डिटेक्ट कर सकते हैं। डिटर्मिनेशन ऑफ हाइड्रोसिफेलस, हाइड्रोसिफेलस के बारे में हमने पिछले वीडियो के अंदर बात की है, तो हाइड्रोसिफेलस भी जो कंडीशंस है उसके अंदर भी हमें ये procedure किया जाता है। And evaluation of the ventricles, जो वेंट्रिकल सिस्टम है, वेंट्रिकल सिस्टम की एनाटॉमी हमने पिछले वीडियो में देखी है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ओके, तो वेंट्रिकल को इवेल्यूशन करने के लिए भी ये procedure किया जाता है। ओके, तो इंडिकेशन हो गए। अब हम बढ़ते हैं पेशेंट preparation की तरफ। ओके, तो पेशेंट preparation के अंदर जनरल जो मोस्ट कॉमनली रहता है कि जो आफ्टर मिडनाइट हमें कुछ भी पेशेंट को खाना पीना नहीं है। ओके, एंड जो सेडेटिव मेडिकेशन होगी वो हम आईवी लाइन के थ्रू उसमें पेशेंट को देंगे ताकि पेशेंट रिलैक्स रहेगा। ये procedure से पहले किया जाता है ताकि पेशेंट में किसी भी प्रकार की हेजिटेशन वगैरह नहीं हो, इसलिए उन्हें सेडेटिव ड्रग्स दिए जाते हैं। Okay, sedative medication.
ओके, सो अब हम बात करने वाले हैं procedure के बारे में कि किस प्रकार से procedure को स्टेप बाय स्टेप जो procedure को लिया जाता है उस स्टेप बाय स्टेप procedure को हम लेंगे, तो किसी भी पार्ट को स्किप ना करें। ओके, तो अभी सबसे फर्स्ट हम अगर स्टेप की बात करें पेशेंट के procedure के अंदर, तो सबसे फर्स्ट पेशेंट को समरसॉल्ट चेयर पे सिटिंग पोजीशन में बैठाएंगे, फुल्ली फ्लेक्स करके। फुल्ली फ्लेक्स करने से क्या होगा कि जो हमारी जो लंबर स्पाइन है, ओके, उसके अंदर थोड़ा गैप आएगा, तो हम नीडल को आसानी से उसमें इंट्रोड्यूस कर सकते हैं स्पाइनल कॉर्ड तक। ओके, तो पेशेंट को फुल्ली फ्लेक्स्ड करना है spine and resting with the head and chin of the suitable support. Suitable support के साथ इसको पेशेंट को सपोर्ट रखना है। अब क्या करेंगे, जो हमारा लंबर वाला पार्ट है उस लंबर वाले पार्ट में हम क्या करेंगे, एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन अप्लाई करेंगे उस स्किन के ऊपर जो भी हमारा लंबर वाला रीजन है। ओके, नेक्स्ट हम इस स्टेप्स में चलते हैं। फिर जिस पार्ट पे अपन, जैसे हमारा जो लंबर वाले पार्ट है उसमें वहाँ हम क्या करेंगे, लोकल एनेस्थीसिया देंगे। जो भी अपनी एग्जामिनिंग साइट है, यानी जहाँ पे अपन पंक्चर करने वाले हैं उन पंक्चर वाले पार्ट्स पे अपन क्या करेंगे, लोकल एनेस्थीसिया देंगे ताकि वो थोड़ा सा पार्ट थोड़ा सा सुन्न हो जाए। ओके ओके, अब क्या करेंगे, the first lower lumbar puncture, first lower lumbar puncture अपन किसको कह सकते हैं, L five and L four. Okay, first lower lumbar puncture needle is introduced slowly in the spinal canal into the subarachnoid space. Okay, so space की अगर हम बात करें तो अगर हम एनक्लोज यानी लेयर की अपन अगर बात करें तो किस प्रकार से होता है, जैसे कि ये ब्रेन का वेंट्रिकल है, ये ब्रेन से ही हमारी स्पाइनल कॉर्ड निकली है। जो ये अपना ब्रेन है उस ब्रेन के अराउंड में क्या होती है कि जो हमारी लेयर्स हैं। ओके, तो जो सबसे क्लोज के अंदर है उसको हम कहते हैं पायामेटर। पायामेटर, पायामेटर के बाद आती है एरेक्नॉइड, एरेक्नॉइड, और फिर हमारा आ जाता है ड्यूरा मैटर। ओके, तो अपन ड्यूरा मैटर हो गया, एरेक्नॉइड और पायामेटर, ये सारी लेयर्स होती है। तो जो भी अब sub arachnoid, arachnoid, sub arachnoid, sub dura mater, dura mater, pia mater हो गया। तो अपन इसमें क्या करेंगे कि जो लंबर पंक्चर अपन ने किया है उसमें अपन ने नीडल को इंट्रोड्यूस करवाएंगे स्लोली स्पाइनल कैनाल के अंदर, कहाँ तक, सब एरेक्नॉइड स्पेस तक, क्योंकि सब एरेक्नॉइड स्पेस के वहीं पे हमारा क्या होता है, सेरिब्रल स्पाइनल जो सीएसएफ फ्लूइड है वो अपना वहीं पे फ्लो होता है। अब क्या करेंगे कि जैसे ही अपने ऊपर वाली जो पंक्चर नीडल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं उसके अंदर जैसे जैसे हमने नीडल को फर्स्ट लोअर लंबर में डाल दिया है, then the upper needle is introduce slowly in the spinal canal. Okay, ये देखिए इसमें दो नीडल अपन यूज लेंगे, जैसे कि अपन ने इक्विपमेंट में देखा था कि दो लंबर पंक्चर हमें नीडल की जरूरत पड़ेगी। तो जो फर्स्ट वाली जो अपन ने डाली है स्पाइनल नीडल, तो अभी उसके अंदर अपन क्या कर रहे हैं, वो डाल के रख दिया और एक ऊपर की तरफ जस्ट उसके upper needle, the upper needle is introduce slowly in the spinal canal when CSF come from the lower needle. अब जब ये लोअर वाली जो नीडल है उसमें से जब सीएसएफ फ्लूइड जब बाहर आने लग जाएगा, ओके, तो क्या किया जाएगा, उसी समय उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड को इंट्रोड्यूस किया जाएगा।
उसी समय okay simultaneously the same amount of the air and carbon dioxide is injected very slowly through the upper needle. जो ये अपर नीडल है, ये अपनी अपर नीडल हो गई, उस अपर नीडल के थ्रू क्या किया जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड को इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। उसी समय जैसे जैसे अपना सीएसएफ फ्लो, सीएसएफ बाहर की तरफ ड्रेनेज हो रहा है, उसी समय हम कार्बन डाइऑक्साइड को इंट्रोड्यूस करेंगे। तो इस प्रकार से ये हमारा procedure होगा। ओके, जैसे जैसे ये हो गया, और जो अपन जो ये सीएसएफ की फ्लो रेट रख रहे हैं, तो CSF flow rate of the CSF and injected air should be same to maintain the intracranial pressure. Intracranial pressure को मेंटेन करने के लिए पिछली बार भी हमने मैनोमीटर यूज लिया था, जिसके अंदर इंट्राक्रेनियल प्रेशर हमें डिटेक्ट होता रहता है। अब क्या करेंगे, जैसे ही हमारा ये कॉन्ट्रास्ट मीडिया उसमें इंट्रोड्यूस करवा दिया हमने, ये सारा जैसे ही सारा कंप्लीट हो गया है, तो हम क्या करेंगे, पेशेंट को एक्सरे टेबल पे शिफ्ट करेंगे। लेटरल फिल्म अपन इसके अंदर लेंगे ताकि हमें नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया जो हमारा उस कैनाल के अंदर जो अपने वेंट्रिकल्स कैविटीज हैं या जो भी अपने स्पाइनल कॉर्ड के चारों तरफ इंक्लोज होके जो कॉन्ट्रास्ट मीडिया अच्छे से शो हो रहे हैं, तो हम फर्स्ट लेटरल इमेज लेंगे ताकि हमें वो कॉन्ट्रास्ट मीडिया उसमें शो हो जाएगा। After the visualisation of the air in the ventricle, जैसे ही वेंट्रिकल्स के अंदर हमें एयर शो हो जाती है, the needle are remove and the dressing is apply on the puncture site. जो हमने पंक्चर किए थे लंबर्स के अंदर, ओके, सो लंबर के अंदर जो हमने पंक्चर किए थे उस, अब क्या करेंगे, इस नीडल को रिमूव करके हम क्या करेंगे, उस पर ड्रेसिंग अप्लाई कर देंगे पंक्चर साइड पे। पंक्चर साइड पे जैसे ही हम ड्रेसिंग अप्लाई करेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा procedure की इमेज जो टेकन का जो रहता है, अब हमारा जो लास्ट वर्क रहा है, क्योंकि अब सारा पेशेंट बिल्कुल उस सारे प्रोसेस से कंप्लीट हो चुका है, अब हमें इमेजिंग का वर्क है। Okay, the patient is the transfer into the x-ray room and the following radiograph are taken, AP view, PA view and lateral view. Okay, तो ये तीन व्यू इसके अंदर मोस्टली कॉमनली लिए जाते हैं। लेटरल व्यू जो है मोस्ट कॉमनली लिया जाता है कि to view air contrast in the lateral ventricle, जो लेटरल वेंट्रिकल्स हैं, ओके, तो उन वेंट्रिकल्स की एनाटॉमी हमने पिछले वीडियो में बात की है। ओके, तो लेटरल वेंट्रिकल्स के अंदर अच्छे से देखने के लिए हम लेटरल व्यू लेते हैं, और जो हमारा पीए व्यू है उसके अंदर क्या होता है कि जो ऑक्सीपिटल हॉर्न होते हैं, ऑक्सीपिटल हॉर्न्स इसके अंदर अच्छे से शो हो जाते हैं। ओके, और एपी में भी आप देख सकते हैं कि जो लेटरल वेंट्रिकल है अच्छे से सेपरेट उसके अंदर शो हो रहे हैं। ओके, लेटरल वेंट्रिकल हो गया, थर्ड हो गया और फोर्थ हो गया। तो इस प्रकार से हमें आसानी से इसके अंदर अच्छे से कॉन्ट्रास्ट मीडिया दिख गया। जैसे नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया ये अच्छे से ब्लैक ब्लैक इसके अंदर अपीयर होके हमें अच्छे से इन कॉन्ट्रास्ट मीडिया की डिटेल हमें मिल जाती है। ओके, तो इस प्रकार से ये हमारी इमेज इसमें यूजफुल रहती है। मोस्ट हो गई AP, PA and lateral view. तो इस प्रकार से ये हमारी सारा ये procedure इसमें कंप्लीट होता है। जैसा कि हम जानते हैं और हमने पहले भी बात कर ली कि these procedure replace by the less invasive modern technique like MRI and CT scan. So complication की अगर हम बात करें तो कौन कौन से कॉम्प्लिकेशन आ गए, इस किस प्रकार के इसमें कॉम्प्लिकेशन थे जिसके कारण हमें मॉडर्न सीटी और एमआरआई की हमें जरूरत पड़ने लगी।
ओके, तो एक तो procedure को इजी करने के लिए हमने सीटी और एमआरआई के अंदर the procedure is the extremely painful, जो रेयर हेडेक हो गया एंड वोमिटिंग हो गई, यानी कि बहुत ज़्यादा हेडेक, हेडेक के बहुत सारे केस आने लग गए, क्योंकि कई बार इंट्राक्रेनियल प्रेशर सही नहीं रहता तो उसके कारण हेडेक हो गया और वोमिटिंग होने लगती है पेशेंट में, high fever, okay, and time consuming procedure, और इस procedure में टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है। तो ये इस procedure के कुछ complications है, इसलिए सीटी और एमआरआई ने इसको कंप्लीटली रिप्लेस कर दिए हैं। इसमें आसानी से और बहुत जल्दी हमें इसकी इमेजेस हमें मिल जाती है। अगर हम इस procedure को अगर हम शॉर्ट टर्म में देखें तो हमने आज इस procedure के अंदर हमने बहुत से टॉपिक्स के बारे में बात कर ली है। जैसे पूरा अगर pneumoencephalography के बारे में देखें तो कि pneumoencephalography procedure की हमने डेफिनेशन देख ली, इसके शॉर्ट नेम्स देख लिए कि इसको air study भी कहते हैं, air study हो गया, प्लस इसको एक और वर्ड कह रहे थे PEG study, ये देख लिया। और फिर हमने, हमने इसके Indications देख लिए कि कैंसर डिटेक्शन हो गया, वेंट्रिकल को डिटेक्शन के लिए Indications हमने देख लिए, इसके किस किस प्रकार के कॉम्प्लिकेशन थे, कॉम्प्लिकेशन की हमने बात कर ली है। ओके, फिर अपन ने बात कर ली है इसके अंदर इक्विपमेंट सारे हमने देख लिए हैं, साथ में समरसॉल्ट चेयर की थोड़ी डिटेल्स भी देख ली है कि समरसॉल्ट चेयर किस प्रकार से वर्क करती है, इसका प्रिंसिपल क्या हो गया pneumoencephalography का, कि जैसे गैसेज रिप्लेसमेंट था, गैसेज रिप्लेसमेंट प्रिंसिपल पे वर्क कर रहा था। ओके, इसके Indications देख लिए, complications हो गए, इक्विपमेंट्स हो गए, procedure की पूरे स्टेप बाय स्टेप सारा हमने देख लिया, procedure सारा स्टेप बाय स्टेप हमने इसमें बात कर ली है और हमने इसकी इमेजेस देख लिए। ओके, सो इमेजिंग करने के बाद भी हमने उस इमेजिंग के फीचर्स भी देख लिए हैं कि एपी जो है वो किस लिए important है, पीए किस लिए important है और लेटरल व्यू जो है वो किस लिए important है। तो इन सारे के बारे में भी हमने बात कर ली है और पूरा हमारा कंप्लीटली यहाँ पे pneumoencephalography procedure हमारा कंप्लीट हो जाता है। ओके, Thank You, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक कीजिए और अगर आपके किसी भी प्रकार के क्वेश्चंस हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। ओके, Thank You, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।